Hello friends, welcome back on BIOLOGY VILLAGE. Guys, आज हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट बिवरेज Crop जिसे हम बोलते हैं टी, मतलब हिंदी में बोलते हैं चाय। एंड, uh, करेंगे बात कैसे करके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के थ्रू हम 20 क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट जो कि टी के पे आ सकते हैं एग्जामिनेशन में, टी के बारे में, इनकी फैमिलीज, इनकी केमिकल कंपोजिशंस, इनकी इंडस्ट्री के बारे में and different types of tea के बारे में गाइस। तो विदाउट एनी डिले हम देखते हैं कि पहला क्वेश्चन है parasitic algae which lives on the leaves of tea and coffee. Coffee और टी के लीव्स के ऊपर एक पैरासिटिक एल्गी, एल्गी समझते हैं आप, फर्स्ट जो प्रिमिटिव प्लांट थे गाइस उन्हें हम बोलते हैं एल्गीज, एक category of the plants. Grow करते हैं कहाँ पे, लीव्स पे। तो उस एल्गी का हमें नाम बताना है यहाँ पे कौन सा एल्गी ग्रो करता है गाइस। तो ये एल्गी होता है आपका सिफेलोरियोस, ठीक है, that grow on the tea and coffee leaves as a form of parasites. Correct answer C. Second question में हम बात करते हैं what is incorrect about the tea cultivation in India. Tea cultivation के बारे में इंडिया में जो स्टेटमेंट्स हैं गाइस उनके बारे में सबसे पहला जो बात आती है कि India ranked first in terms of area under tea plantation at international level. Incorrect बात हमें करेक्ट करना है। देखिए इनकरेक्ट कौन सा है, इंडिया रैंक्ड फर्स्ट नहीं है, इंडिया की रैंक सेकंड है। जो area under cultivation for the tea plantation वो आता है सेकंड, ना कि फर्स्ट। तो यही स्टेटमेंट गाइस आपका इनकरेक्ट है, पहला वाला। करेक्ट आंसर यहाँ पे होता है ए। बाकी चाइना पहला कंट्री है, मतलब लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग कंट्री है, इंडिया सेकंड प्रोड्यूसर्स भी है और सेकंड कंज्यूमर्स भी है, और India largest producer specifically black tea के केस में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर्स भी है। जो सबसे ज़्यादा कंज्यूम करी जाती है पूरी दुनिया में वो है आपकी BLACK TEA. तो इन वो सबसे ज़्यादा इंडिया में प्रोड्यूस की जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बात करते हैं कि India regarding tea, India rank fourth in world rankings, मतलब चौथी इंडिया की रैंक है और टी के संबंध में, तो किस बात में, प्रोडक्शन में, इंपोर्ट में, एक्सपोर्ट में, कंजप्शन में। गाइस ये आपकी फोर्थ रैंक जो है गाइस है एक्सपोर्ट में। इंडिया जो प्रोडक्शन करता है कि बहुत बड़ा पार्ट, मतलब 80% पार्ट इंडिया खुद यूज़ कर लेता है, तो फिर हमारी रैंक पहली कैसे हो सकती है। तो हमारी फोर्थ रैंक जो है गाइस वो है एक्सपोर्ट में, हम दूसरी कंट्री को कितना सप्लाई करते हैं, कितना सेल करते हैं गाइस। तो एक्सपोर्ट के केस में इंडिया जो है टी को फोर्थ नंबर पर एक्सपोर्ट करती है। क्वेश्चन नंबर फोर में हम बात करते हैं in which of the following is a major tea catechin. देखिए CATECHINS का कॉन्सेप्ट क्या है, कैटेचिन क्या होता है, ये जो है पॉलीफिनोल्स होते हैं, ठीक है, जो लीफ में GREEN TEA के लीव्स और उसके बड में पाए जाते हैं। जब हम उसे डिफरेंट टाइप की जो टीज़ बनाते हैं जैसे GREEN TEA या BLACK TEA, तो हमें इनकी प्रोसेसिंग करना पड़ती है, तो उसमें जो स्टेप्स होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट्स होते हैं। जैसे हम GREEN TEA बनाते हैं तो उसमें क्या होता है, पॉलीफिनॉल्स जो होते हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं CATECHINS में, ये सिंपल पॉलीफिनॉल्स, ठीक है। और इसी तरीके से हम जब टी से BLACK TEA बनाते हैं तो ये जो पॉलीफिनॉल्स होते हैं ये कन्वर्टेड इनटू THEAFLAVINS, ठीक है जी। क्या होते हैं जी, ऑक्सीडाइज्ड एंड कंडेंस्ड पॉलीफिनॉल्स होते हैं। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन आता है कि मेजर कौन सा, सबसे ज़्यादा कौन सा CATECHINS होता है गाइस, तो इसमें सबसे ज़्यादा इसमें ये जितने भी हैं सब पाए जाते हैं। जैसे आपका है अल्फा एपी गैलेक्टोकैटेचिन थ्री गैलेट, जिसे हम बोलते हैं ई जी सी जी। इस तरीके से alpha epi galactocatechin E G C, alpha catechin जिसे हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं। इसके बाद होता है अल्फा एपी कैटेचिन थ्री गैलेट, इसे बोलते हैं E C G. All of the above. एक भी स्टेटमेंट है कि बट यहाँ पे पूछा मेजर कौन सा, मतलब सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन किसकी होती है गाइस, तो वो इसी की होती है जो पहले नंबर पे अल्फा एपी गैलेक्टो गैलो कैटेचिन थ्री गैलेट, जिसे बोलते हैं E G C G. Question number five में हम बात करते हैं कि what is correct about the tea cultivation in India. देखिए फिर से क्वेश्चन टी कल्टीवेशन के बारे में आता है। India produce twenty three percent total bud production, global production का केवल हम तैंतीस तेईस परसेंट टी प्रोड्यूस करते हैं। उसके बाद आता है इंडिया कंज्यूम्स अबाउट इक्कीस परसेंट, मतलब ट्वेंटी वन परसेंट जो है हम अपने टोटल जो दुनिया में प्रोड्यूस है उसका हम इक्कीस परसेंट जो है हम कंज्यूम कर लेते हैं, हम इंडिया मतलब यूज़ करता है। आप तो eighty percent tea produce in India उसका भी हम कंज्यूम करते हैं, अपनी एट्टी परसेंट तो पूरी दुनिया में जो प्रोड्यूस होती है उसका इक्कीस परसेंट हम लोग टी यूज़ करते हैं, और टोटल ग्लोबल प्रोडक्शन का हम तेईस परसेंट जो है प्रोड्यूस करते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, केवल दो परसेंट जो है वो परसेंट है जो हम एक्सपोर्ट करते हैं, तभी हमारा जो एक्सपोर्ट में नंबर है गाइस वो है फोर्थ, समझ रहे हैं ना। तो जो स्टेटमेंट है गाइस ये about the tea cultivation in India correct है कि तेईस परसेंट टोटल बर्ड प्रोडक्शन का हम प्रोड्यूस करते हैं, इक्कीस परसेंट टोटल बर्ड प्रोडक्शन का हम कंज्यूम कर लेते हैं। इसका मतलब होता है कि eighty percent of the total अपना इन प्रोडक्शन मतलब इंडियन प्रोडक्शन का हम खुद यूज़ कर लेते हैं, कंज्यूम कर लेते हैं। तो कंजप्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो इंडिया का रैंक है सेकेंड। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम बात करते हैं what is true about the green tea. देखिए GREEN TEA एक स्पेशल कैटेगरी है और सबसे अच्छी टी मानी जाती है और इसका जो प्राइस होता है बहुत ज़्यादा होता है। What is true statement about the green tea, it is highest quantity of the tea के, इसमें जो टी CATECHINS होती है मतलब पॉलीफिनॉल्स की जो कंसंट्रेशन होती है सबसे ज़्यादा होती है। It is less fermented tea, इसका मतलब क्या हुआ, लेस का मतलब यहाँ पे है कि देखिए दो, इसमें तीन टर्म यूज़ करे जाएंगे, सेमी और लेस या मतलब नॉन फर्मेंटेड या अनफर्मेंटेड, और तीसरा है फर्मेंटेड। तो जो टी है ये आपकी जो GREEN TEA है ये बिल्कुल मतलब नॉन फर्मेंटेड होती है, जिसे हम बोलते हैं लेस फर्मेंटेड टी, ठीक है। और इसलिए ऐसा करते हैं कि जिसके अंदर पॉलीफिनॉल्स हैं वो अपना उनका प्रिजर्वेशन बना रहे हैं लीफ में, ठीक है। ये बात भी इसीलिए हम GREEN TEA को यूज़ करते हैं कि, और जो CATECHINS होते हैं they are anti cancerous, anti oxidative properties को रखते हैं। सो जो स्टेटमेंट डी है मतलब ऑल ऑफ the above, मतलब जो हाईएस्ट सबसे ज़्यादा अमाउंट होता है CATECHINS का, और ये लेस फर्मेंटेड मतलब बिल्कुल मोस्ट नॉन फर्मेंटेड है, और it is preservation of natural polyphenols in leaf tea, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा पॉलीफिनॉल्स अपने नेचुरल फॉर्म में प्रिजर्व होते हैं। ये भी स्टेटमेंट ठीक है। तो सिक्स का जो आंसर है वो डी सही है कि all of the above statement about the green tea are correct. Question number seven बात करते हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन है गाइस। यहाँ पे पूछा गया है कि एक होती है WHITETEA, अभी हम GREEN TEA लीफ टी की बात करें, अब हम बात करते हैं WHITETEA. WHITETEA के बारे में देखते हैं।
कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? It is made from new growth buds and young leaves having pubescence which gives silvery appearance. So final product को कैसा कलर मिलता है? एक सिल्वर कलर का, वाइट कलर का, इसीलिए कहते हैं WHITETEA. तो ये किससे बनाई जाती है? New growth buds and young leaves, मतलब बिल्कुल ताज़ी पत्तियों से जो छोटी छोटी होती हैं। उसके बाद it consider बना the most expensive tea for consumers and more remunerative to the producers. ठीक है, प्रोड्यूसर्स के लिए काफ़ी मतलब बेनिफिशियल्स होती है, उन्हें काफ़ी अच्छा प्राइस मिलता है। दूसरा एक्सपेंसिव बहुत है ये। थर्ड में कह रहा है कि पॉलीफिनॉल्स की जो परसेंटेज होती है वो इसमें हाईएस्ट होती है इनकी बड में। ठीक है, और इसमें क्या यूज करी जाती है? Bud. And gradually decline with age of leaves. जैसे जैसे लीफ की एज होती है इनके पॉलीफिनॉल की कंसनट्रेशन, मतलब जो CATECHINS होते हैं that means their anti cancer substances, इनकी कंसनट्रेशन ग्रेजुअली डिक्रीज हो जाती है। और इसमें कह रहा है कि it is considered to have low therapeutic value. Guys देखिए इसमें क्वेश्चन पूछा कि नॉट ट्रू। अब सब कुछ बातें अच्छी हैं कि new buds, young leaves, more expensive भी है। और क्यों एक्सपेंसिव है भाई? इसलिए कि लो थेरापेटिक वैल्यू है ना, इट इज़ नॉट पॉसिबल। इसमें हाईएस्ट थेरापेटिक वैल्यू होंगी। तो out of this four statement this statement is not true regarding the characteristic of white tea. की करेक्ट जो WHITETEA होती है उसके अंदर हाईएस्ट थेराप्यूटिक वैल्यूज होती है, ठीक है, क्योंकि उसमें कैटेचिन का अमाउंट सबसे ज़्यादा होता है। Correct answer D. Question number eight में हम बात करते हैं what is true about the black tea. Black tea के बारे में क्या बात सही है? देखिए it makes its making involve crushing of leaves to promote enzymatic oxidation and subsequent condensation of polyphenols. पहले एंजाइमेटिक ऑक्सीडेशन करते हैं, उसके बाद हम पॉलीफिनोल का कंडेंसेशन करते हैं। उसके बाद it involve the formation of THEAFLAVINS या थियारुबिन्स फ्रॉम द पॉलीफिनोल्स। ठीक है, BLACK TEA में बहुत ज़्यादा फर्मेंट करते हैं, मतलब पूरी तरीके से फर्मेंट करते हैं तो उसमें पॉलीफिनोल्स कन्वर्ट हो जाता है THEAFLAVINS एंड थियारुबिन्स में। In this tea catechins and theaflavins are microbial microbial active, मतलब एंटी माइक्रोबियल एक्टिव में पाई जाती है, माइक्रोबियल एक्टिव होते हैं। Three manufactured forms of the black tea in today's bar market. आप BLACK TEA की भी तीन फॉर्म जो हैं आज मार्केट में हैं। तो कुछ स्टेटमेंट्स हैं अबाउट दी, क्योंकि जो मेजर टी है जिसे हम बोलते हैं टी, तो इसका मतलब होता है कि BLACK TEA से। तो BLACK TEA की तीन फॉर्म का मतलब green tea, oolong tea and brick tea, ये तीन मार्केट में है। तो all of the above statement is correct here. ठीक है, और इसमें जो क्योंकि पूरी तरीके से फर्मेंट करते हैं तो polyphenols converted into theaflavins and thearubigins में। और इसमें हम पहले क्या करते हैं, एंजाइमेटिक ऑक्सीडेशन कराते हैं पॉलीफिनोल्स का, उसके बाद हम उधर कंडेंसेशन करते हैं इन दी CATECHINS में। तो टी स्टेटमेंट। अब इसमें आता है क्वेश्चन नंबर नाइन में in which of the following tea of type of tea is not considered as a quality tea and nothing has any commercial value in the tea garden. Very important question guys कि कौन सा ऐसा में कोई क्वालिटी नहीं होती और ना ही टी के गार्डन में इनकी कोई कमर्शियल वैल्यूज होती है। Black tea, green tea, oolong tea, brick tea. अभी हम बता चुके हैं सबसे ज़्यादा BLACK TEA मतलब हम लोग यूज़ करी जाती है दुनिया में, इंडिया में भी। और GREEN TEA अब बताया कि ज़्यादा बहुत ज़्यादा मतलब प्राइसफुल होती है, बहुत ज़्यादा इसमें अच्छे सबस्टेंसेस होते हैं, पॉलीफिनॉल्स। उसके बाद OOLONG TEA की भी क्वालिटी बताई कि सेमी फर्मेंटेड होती है, और एक होती है ब्रिक टी, ठीक है। ब्रिक टी जो होती है आपकी वो बिल्कुल ही बेकार होती है, जो बेकार का जो मटेरियल बचता है आफ्टर प्रोसेसिंग उससे बनती है, तो इसका कोई वैल्यू नहीं होती ब्रिक टी। और ये जो गरीब पुअर कंट्री लाइक अफ्रीका वगैरह में यूज़ करी जाती है। क्वेश्चन नंबर टेन में बात करते हैं कि in which of the following statement is correct regarding the tea consumption and fatty breaks. देखिए इसमें टी के एप्लीकेशंस के बारे में बात करिए, फैटी स्ट्रिक्स क्या होते हैं। फैटी स्ट्रिक्स मतलब हमारी वैस्कुलर सप्लाई होती है, मतलब हार्ट और जो कोरोनरी सप्लाई, उनकी जो बाल्स होते हैं जिन्हें बोलते हैं वैस्कुलर बाल्स, उनके अंदर फैट का डिपोजिशन हो जाना उसे कहते हैं फैटी स्ट्रिक्स। यहाँ टी की एप्लीकेशन उसकी अच्छाई के बारे में बात करते हैं, उसकी गुडनेस के बारे में बात कर रहे हैं कि टी जो होती है, टी की ड्रिंकिंग, टी का जो इंटेक करेंगे कहीं ना कहीं फैटी स्ट्रिक्स को रोकती है। अब कैसे करके रोकती है, पर इसके बारे में कौन से स्टेटमेंट सही है, हमें ये बात क्लियर करना है। यहाँ पे fatty streaks result total closure of the artery, जिसे हम बोलते हैं अंजाइना, जो एक हार्ट अटैक का टाइप होता है, या वैस्कुलर ऑक्लूजन बोलते हैं, ठीक है, ये बिल्कुल सही बात है। Tea with antioxidant property combat tea free radicals. Tea के साथ क्या होता है, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी जो होती है जो कि फ्री रेडिकल्स को बॉडी में हमारी कंट्रोल करती है। इसका मतलब ये reduce the chances of atherosclerosis के चांसेस को रोकती है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो हमारे होते हैं एल डी एल, जिन्हें हम बोलते हैं लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन, इनका ऑक्सीडेशन करती है, वैस्कुलर बाल में इन्हें डिपॉजिट होने से रोकती है, मतलब वहाँ से पहले इनका ऑक्सीडाइज करके इन्हें रिमूव कर देती है बॉडी से, ठीक है। इसके बाद foam cells collected in the vascular wall and causes fatty streaks. अब फोम सेल क्या होती है, देखिए फोम सेल को हमने नोट में लिखा, फोम सेल जो होती है फैट लोड, मतलब जिनके अंदर फैट होती है, माइक्रोफेज जो ब्लड की सेल्स होती हैं उनके अंदर जब फैट जमा हो जाती है तो उन्हें हम बोलते हैं फोम सेल्स। ये हल्के हल्के डिपॉजिट हो जाती हैं कहाँ पे, वैस्कुलर वाल्स में, हमारी जो हार्ट्स की जो वाल्स होती है उसकी बाल में उन्हें उनके डिपोजिशन को कहा जाता है फैटी स्ट्रिक्स। और टी जो होती है इन्हें रोकती है, इनके बनने को रोकती है भाई ऑक्सीडेटिव एक्टिविटी के थ्रू, जो इनकी एंटीऑक्सीडेटिव करेक्टर्स है उसके थ्रू ये फ्री रेडिकल्स को रिमूव करती है। तो ये जो स्टेटमेंट है डी ये सही है यहाँ पे, ये सभी जो स्टेटमेंट दिए गए इस क्वेश्चन नंबर टेन में ये करेक्ट है कि ऐसा टी और फैटी स्ट्रेस का ये तरीके का एक रिलेशनशिप होता है, कहीं ना कहीं टी का जो कंजप्शन होता है, जो उसकी हमारे इंटेक करते हैं, वो ये इसमें फ़ायदा पहुंचाती है कि हमें फैटी स्ट्रिक टाइप की जो प्रॉब्लम्स है वो ना हो।
क्वेश्चन नंबर इलेवन में बात करते हैं, in which of the following is an semi fermented tea. Semi fermented tea कौन सी है? And hybrid of the black and green की हाइब्रिड भी और सेमी फर्मेंटेड कही जाती है। मतलब प्रोसेसिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से सेमी फर्मेंटेड है, और हम वैसे करें वैराइटल टाइप पे ये hybrid between the black and green tea. मतलब हाइब्रिड का मतलब यहाँ वो नहीं है कि जेनेटिकल हाइब्रिड, हाइब्रिड का मतलब है प्रोसेसिंग के पॉइंट ऑफ व्यू हाइब्रिड की एक में फर्मेंटेशन पूरा कर दिया, एक में सेमी फर्मेंटेशन किया, ठीक है, एक में बिल्कुल ही नहीं किया। जैसे ब्लैक में हम पूरी तरीके फर्मेंट करते हैं, GREEN TEA में हम बिल्कुल फर्मेंटेशन नहीं करते। अब इनके बीच का जो हाइब्रिड बनेगा उसका मतलब हुआ कि सेमी फर्मेंटेड टी कौन सी है, ठीक है, तो वही तो है सेमी फर्मेंटेड। तो सेमी फर्मेंटेड टी गाइस है आपकी OOLONG TEA. क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हम बात करते हैं कि what the difference between the green and black tea. देखिए ग्रीन और BLACK TEA में तो एक तो वही डिफरेंस है कि BLACK TEA जो होती है पूरी तरीके से फर्मेंटेड होती है और GREEN TEA बिल्कुल ही फर्मेंटेड है, लेस फर्मेंटेड होती है। तो इसके अलावा ये डिफरेंस यहाँ पे नहीं, यहाँ पे डिफरेंस बोला गया केमिकल कंपोजिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये केमिकल कंपोजिशन का जो डिफरेंस क्रिएट होता है वो इसी बेस पे क्रिएट होता है कि फर्मेंटेशन के बाद और फर्मेंटेशन हम बिल्कुल ना करें तो जो क्रिएट्स होता है उसके बेस पे। देखिए green tea contains simple catechin जिन्हें हम बोलते हैं पॉलीफिनॉल्स, और ये काम आते हैं आपके GREEN TEA में होते हैं मोस्टली, वेयर जबकि BLACK TEA में ये CATECHINS ऑक्सीडाइज हो जाते हैं और कंडेंस हो जाते हैं लार्जर डार्क कलर्ड मॉलिक्यूल, जिन्हें हम क्या बोलते हैं THEAFLAVINS एंड थियारुबिन्स। एक तो ये बात इंपॉर्टेंट। दूसरे में black tea contains simple catechins, नहीं BLACK TEA में नहीं सिंपल CATECHINS होते। तीसरे में कह रहा है both tea made from fermentation steaming, नहीं एक तो फर्मेंटेशन बिल्कुल नहीं करते, ये भी गलत हो गया और ये भी गलत हो गया, ऑल ऑफ the above इसलिए नहीं हो पाएगा। तो करेक्ट आंसर गाइज होता है ए। क्या कहता है गाइज, फिर से एक बार बताता हूँ कि green tea having simple catechins मतलब पॉलीफिनॉल्स, जबकि BLACK TEA में क्या होता है CATECHINS जो होते हैं वो condense oxidize into large and dark coloured molecule, जिन्हें हम क्या बोलते हैं theaflavins and thearubigins. Question number thirteen में देखते हैं कि the powerful antioxidant property of the tea are generally attributed to its. जो एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी जो होती है टी में वो किसकी वजह से होती है, पॉलीफिनॉल्स की वजह से होती है, फ्लेवेनॉइड्स की वजह से होती है, फ्लोराइड्स की वजह से होती है, ऑल ऑफ the above. Guys ये होती है आपकी पॉलीफिनॉल्स की वजह से। थर्टीन का आंसर, सॉरी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी जो इसकी होती है वो होती है आपकी फ्लेवोनॉइड्स की वजह से, ठीक है। एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी और एंटी कैंसर प्रॉपर्टी जो होती है ये होती है आपकी पॉलीफिनॉल्स की वजह से। तो ये होती है एंटीऑक्सीडेटिव स्ट्रेस में जो काम आती है वही चीज़ होती है, मगर एक डायरेक्ट बात नहीं करें तो एंटी जो फ्लेवोनॉइड्स होते हैं वो एंटीऑक्सीडेंट में काम करते हैं और पॉलीफिनॉल जो होता है वो एंटी कैंसरस एक्टिविटी में मदद करता है। तो करेक्ट आंसर बी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में बात करते हैं कि in which are the following pair is correct regarding the constituents of the tea and the role in the human physiology. जैसे पॉलीफिनॉल्स का काम क्या होता है गाइस, एंटी कैंसरोजेनिक, ठीक है, और फ्लेवोनॉइड्स एंटीऑक्सीडेटिव होते हैं, ठीक है, इसमें दोनों स्टेटमेंट ठीक है। और CATECHINS पॉलीफिनॉल्स का एक जो है कंडेंस्ड वर्जन होता है जो एंटी बैक्टीरियल भी काम करता है। तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट सभी जो है वो सही है कि पॉलीफिनॉल्स एंटी कैंसरोजेनिक होता है और फ्लेवोनॉइड्स एंटीऑक्सीडेटिव होते हैं और CATECHINS एंटी माइक्रोबियल होते हैं, एंटी बैक्टीरियल होता है।
करेक्ट है डी ऑप्शन। ठीक है जी, इसके बाद हम बात करते हैं what is to regarding the features of brick tea. Brick tea के बारे में बात करते हैं कि क्या सही है। It made from the fallen and old leaf fermented and compressed as brick. जो बेकार की जो गिरी जो लीफ गिर जाती है, एक होता है कि अर्ली बर्ड्स अर्ली लीव्स मतलब बिल्कुल न्यूली लीव्स बनती तो अच्छी टी होती है। अब यहाँ ब्रिक टी, ब्रिक टी होती है जो लीव्स गिर जाती हैं और जो फिर उन्हें फर्मेंट करते हैं और फिर उन्हें कंप्रेस कर लेते हैं ब्रिक के फॉर्म में, ईंटों के फॉर्म में, उसे हम कहते हैं brick tea. It is not comparable in terms of quality, appearance and market value में किसी भी दूसरी ब्लैक एंड GREEN TEA से कंपेयर नहीं करिए। बिल्कुल सही बात है, green tea and black tea तो अच्छी क्वालिटी की टी होती है और इनकी अपीयरेंस, इनकी क्वालिटी, इनकी मार्केट वैल्यू इज हाईएस्ट। ठीक है, it is palatable to certain people in African country. ठीक है, ये जो होती है केवल अफ्रीकन कंट्री, जो गरीब पुअर कंट्री उनमें यूज़ करी जाती है। तो ये भी स्टेटमेंट सही है और ये वाला भी स्टेटमेंट सही है कि भाई ये ग्रीन और BLACK TEA से कहीं पे भी कंपेयर नहीं करी जा सकती in terms of quality, in terms of appearance as well as in market value के टर्म्स में। तो all of the above is correct. Correct answer है यहाँ पर टी, क्वेश्चन नंबर 15 में। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 में, differentiation in approaches of manufacturing processes of different types of tea results in difference in which factor. देखिए क्वेश्चन को समझने की कोशिश करें कि डिफ्रेंसिएशन होता है किसमें, अप्रोच ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, जो हमारी प्रोसेसिंग करते हैं जब टी का। देखिए एक प्लांट की टी होती है तो उन्हीं टी से हम चार टाइप की पांच टाइप की टी बना रहे हैं, मतलब जो हम कहते हैं उनकी पत्तियों से। तो जो हमारी अप्रोच ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है वही तो डिफरेंट होती है, that create different kinds of tea. तो करें किस फैक्टर में चेंजिंग आती है स्पेशली जब हम डिफरेंट प्रोसेस करते हैं, कहीं फर्मेंट करते हैं, कहीं पे फर्मेंट नहीं करते हैं, कहीं पे एयर ड्राइड करते हैं, कहीं पे हम आर्टिफिशियल मतलब ड्रायर के थ्रू ड्राई करते हैं। तो ये सब जो हमारी जो अप्रोच है उनमें डिफ्रेंसिएशन है। तो स्पेसिफिकली जो मेन जो कंसंट्रेशन आती है किस चीज़ की प्रॉपर्टी, पॉलीफिनॉल प्रोफाइल में चेंजिंग आती है या एंटी कार्सिनोजेनिक प्रॉपर्टी में चेंजिंग आती है, रिफ्रेशिंग स्टेमिना घटता और बढ़ता है, किसी कम हो गया किसी का ज़्यादा हो गया, ऑल ऑफ the above. ये स्टेटमेंट तो गाइस यहाँ पे सभी सही है अगर देखा जाए, बट जो अप्रोचेस के बाद जो मेन डिफरेंस जो होता है वो पॉलीफिनॉल प्रोफाइल में आता है, किसी में बढ़ जाता है कंसंट्रेशन, किसी में घट जाता है। और पॉलीफिनॉल की प्रेजेंस क्रिएट करती है anti carcinogenic property, refreshing property. देखिए ये तो जो है रिजल्ट्स हैं due to presence of the chemicals. अब केमिकल्स का जो प्रेजेंस है वो डिपेंड करता है कि कौन सी अप्रोच हमने ड्यूरिंग दी प्रोसेसिंग अप्लाई की है। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है वो है एक, करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे पॉलीफिनॉल का जो प्रोफाइल होता है वो चेंज हो जाता है by applying different kind of approaches during the processing of different type of tea formation. ठीक है, तो करेक्ट आंसर आपका ए। क्वेश्चन नंबर 17 में बात करते हैं, in which factor white tea is differed from black, green and oolong tea. देखिए यहाँ पे एक आया WHITETEA, वो कैसे करके black, green and oolong tea तीनों से डिफरेंट होती है। During manufacturing it is not rolled and crushed. White tea होती है उसे ना रोल करा जाता है ना क्रश किया जाता है। ठीक है, It is steam rapidly, इसे जो हीटिंग करी जाती है स्टीमिंग वो बहुत तेज़ी के साथ करते हैं। तीसरा है कि it is air dried for preservation of most polyphenols, इसे जो है एयर ड्राइड मतलब आर्टिफिशियल ड्राइड नहीं करते बल्कि नेचुरल ड्राइंग करते हैं, मतलब एयर ड्राइड करते हैं क्योंकि हम चाहते हैं टू प्रिजर्व करना मोस्ट ऑफ द पॉलीफिनॉल्स का इन इट। तो इन तीनों पर्सपेक्टिव में ये वाली जो है WHITETEA is different from the green, black and oolong tea. देखिए बच्चे GREEN TEA में भी प्रिजर्वेशन करा जाता है बट दूसरे फैक्टर यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट है। तो ये कहीं ना कहीं तीनों फैक्टर में आ, क्योंकि हम इसकी यहाँ पे कंपेयर GREEN TEA से नहीं कर रहे हैं, हम ब्लैक से भी कर रहे हैं और OOLONG TEA से कर रहे हैं। GREEN TEA में थोड़ा सा लेस फर्मेंटेशन होता है, ठीक है, ना के बराबर। करेक्ट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 18 में हम बात करेंगे excessive consumption of the tea may lead to the problems of. अब ये भी बात है भाई, देखो फ़ायदा तो है नुकसान भी है। अगर बहुत ज़्यादा हम टी का सेवन करेंगे तो हमें कौन सी प्रॉब्लम हो सकती है, स्टेनिंग ऑफ द डेंटेशन, हमारे जो दांत है ना वो वैसे हो जाएंगे, स्टेनिंग कलरफुल हो जाएंगे, मतलब जो गंदे लगते हैं। उसके बाद लंग्स प्रॉब्लम होंगी, लिवर प्रॉब्लम्स होंगी, ऑल ऑफ the guys, ना लंग्स प्रॉब्लम होंगी ना लिवर प्रॉब्लम होगी। आपका सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है एक्सेसिव कंजप्शन की, क्वेश्चन को समझिए, इन्होंने क्या बोला, एक्सेसिव कंजप्शन करेंगे तब प्रॉब्लम्स होंगी आपकी स्टेनिंग ऑफ डेंटेशन, जो आपकी डेंटेशन है वो बहुत ज़्यादा बेकार हो जाएगी एकदम। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 में हम बात करते हैं कि इनमें से the following is true regarding the tea and coffee. इसमें दोनों चीज़ हमने इन्वॉल्व कर ली क्योंकि पेय पदार्थ हैं दोनों। टी स्टेनिंग हमने यहाँ पे क्वेश्चन इसे हटा ही दें कॉफ़ी को क्योंकि हम टी की बात कर रहे हैं। In which are the following is true regarding the tea, tea के बारे में क्या बात सही है। देखिए टी स्टेनिंग, टी जब हम उसका सेवन करेंगे इसमें जो कलर होता है वो इंटरेक्ट करता है सलेवरी पेलिकल। सलेवरी पेलिकल का मतलब है कि हमारे दांत के ऊपर एक लेयर पाई जाती है जो सलाइवा से बनती है। इट इज़ एक्वायर्ड, ये हम अपने मतलब खुद बनाते हैं, इसका कोई वो नहीं कि इंटरनल कोई स्ट्रक्चर नहीं है, इट इज़ एक्वायर्ड करेक्टर्स है नहीं, उससे स्टेनिंग मतलब जो स्टेनिंग है टी का वो इससे इंटरेक्ट होगा। उसके बाद करें कि टी के जो कलर है वो इंटरेक्ट होगा mineral crystal of dental enamel, जो एनामल जो पदार्थ होता है सबसे हार्डेस्ट मतलब सबस्टेंस इन आवर बॉडी, उसमें जो मिनरल क्रिस्टल होते हैं उनसे भी टी स्टेनिंग इंटरेक्ट करेगी, उन्हें भी कलर करेगी। इसके बाद tea is considered as staining solution for aesthetic restorative material due to the content. पुराने टाइम में ऐसा होता था टी को मतलब उसे हम कलर करते थे एस्थेटिक, मतलब जो घरों को सजावट में जो रिस्टोरेटिव मटेरियल होता है उसे कलर करने में भी काम आता है, ये बात भी ठीक है। Frequent consumption and specially discoloration was due to adsorption of the colorants onto the surface of material. इसके बाद कह रहे हैं कि जो फ्री मतलब बहुत ज़्यादा जो कंजप्शन करते हैं लोग टी का, तो उनका क्या होता है वो डिसकलर, उनका जो ओरिजिनल कलर होता है वो रिमूव हो जाता है, वो डिसकलर हो जाते हैं, क्योंकि उन वो लोग जो होते हैं जो कलरेंट मटेरियल होता है वो उनकी सरफेस पर डिपॉजिट्स हो जाता है। तो गाइस इसमें भी करेक्ट आंसर जो है वो लास्ट वाला ए ऑप्शन है। चारों स्टेटमेंट अबाउट द टी के बारे में करेक्ट है। स्पेशली टी के जो यहाँ पे बैड इम्पैक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, उनके जो बैड इफेक्ट्स हैं वो हैं। लास्ट क्वेश्चन जो है उसमें देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। In which are the following is true one regarding the composition of tea. Tea की कंपोजिशन के बारे में अगर हम बात करें तो क्या बात सही है। CATECHINS are major polyphenols present in tea, सही बात है। कैटेचिन मेजर पॉलीफिनॉल्स की बहुत सारी किस्में होती हैं, मगर जो पॉलीफिनॉल्स कैटेचिन की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं टी में।
Epicatechin three gallate, epigallocatechin, ये तीन इनके नाम हैं, ये भी सब प्रेजेंट होते हैं टी में। इसके बाद epigallocatechin gallate is most abundant, ये वाला पहला वाला जो है बहुत ज़्यादा होता है। Epigallocatechin three gallate is most abundant and active compound that can block cancer progression. ये टी का फॉर्मेशन है ना, एंटी कैंसरस होते हैं, तो ये वाला कंपाउंड जो होता है epigallocatechin three gallate is most abundant and active compound that can block cancer progression. तो गाइस यहाँ पे जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो डी, सभी स्टेटमेंट ठीक है कि कैटेचिन मेजर पॉलीफिनॉल्स हैं जो टी में पाए जाते हैं, और ये नाम इनने बताया कि तीन होते हैं, एपीगैलोटो कैटेचिन गैलेट और एपी गैलो कैटेचिन, एपी कैटेचिन थ्री गैलेट एंड एपी कैटेचिन। तो करेक्ट आंसर होता है यहाँ पे D. Thank you very much guys.